आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, gst council की चौवनवीं मीटिंग में बहुत बड़े बड़े बदलाव हुए हैं और इसकी प्रेस रिलीज आई हुई है। तो ये प्रेस रिलीज आप लोगों के पास पहुंच गई होगी। अगर किसी भी व्यक्ति को ये प्रेस रिलीज नहीं मिली है तो आप हमारी टीम से व्हाट्सअप करके आप हमारी टीम से व्हाट्सअप करके ये प्रेस रिलीज ले सकते हैं। इस नंबर पर व्हाट्सअप कर देना। अब इस प्रेस रिलीज को पढ़ना है भैया तुम्हारे को, क्योंकि कल gst council की मीटिंग हुई है तो इसमें बड़े बड़े चेंजेस हुए हैं। सर प्रेस रिलीज को कैसे पढ़ना है भैया? पीछे से पढ़ना शुरू करते हैं, पीछे से पढ़ना शुरू करते हैं। प्रेस रिलीज के अंदर क्या क्या चेंजेस है पहले इस चीज को समझ लो। इन्होंने क्या बोला है, invoice management system and new ledgers. तो आपको पता होगा इनवॉइस मैनेजमेंट सिस्टम आ चुका है, ठीक है ना, और धीरे धीरे वो पोर्टल पर अपडेट हो जाएगा। तो उसको लेकर ये क्या कहते हैं, the council also took note of the agenda of enhancement being made to the existing G S T return architecture. कि जो gst रिटर्न्स का मेथड है, जो उसका आर्किटेक्चर है, वो हम चेंज करने वाले हैं। These enhancement include the introduction of R C M ledger. अभी अगर आपने देखा हो पोर्टल पर एक आरसीएम लेजर आ चुका है, ठीक है ना, उसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो भी बनाई है और इस बार की मैगजीन में दी है। And input tax credit reclaim ledger, ये भी आपको पता होगा। और invoice management system, tax payer would be given the opportunity to declare the opening balance for these, ठीक है ना। इन लेजर्स में जो आपको ओपनिंग बैलेंस डालना है अपना, वो इकतीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक डालना है। तो अभी डेढ़ महीने का समय, आप इसे आराम से डाल देना। I M S will allow the taxpayer to accept, reject or keep the invoice pending for the purpose of availment of I T C. तो हमने अपनी I am S की वीडियो में भी आपको बताया था कि अब जो रिसीवर है वो किसी इनवॉइस को एक्सेप्ट भी कर सकता है, किसी इनवॉइस को रिजेक्ट भी कर सकता है और किसी को पेंडिंग भी कर सकता है। अब कई लोगों का यहाँ पर क्वेश्चन आता है, सर क्या इनवॉइस का मतलब यहाँ पर इनवॉइस है, क्रेडिट नोट का क्या होगा, डेबिट नोट का क्या होगा? भैया इसके लिए अभी क्लैरिफिकेशन आनी बाकी है। तो इन्होंने साथ में बोला this will be an optional facility for the tax payer. तो यहाँ पर इन्होंने दोबारा से इस प्रेस रिलीज में बोला कि भैया ये क्या है ना, एक ऑप्शनल फैसिलिटी है, ये कोई मैंडेटरी फैसिलिटी नहीं है, जिससे कि आपका I T C लेने में एरर कम हो जाए and improve reconciliation. This is expected to reduce notices, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस I am S को लाने का पर्पज क्या है कि भैया जो नोटिसेस आ रहे हैं I T C के वो आपके कम हो जाएंगे। तो इन्होंने I am S को लेकर प्रेस रिलीज में भी बातें करी है।
तो हो सकता है कुछ दिन में आपको रूल्स के अंदर कुछ चीजें दिख जाएं और सर्कुलर के माध्यम से क्लैरिफिकेशन आ जाए। एक बड़ा चेंजेज आने वाला है, जो बड़ा चेंजेज क्या है वो है B to C e invoicing. अगर आपको पता हो अभी तक जो ई इनवॉइसिंग होती है वो बी टू बी के लिए होती है, बी टू सी के लिए नहीं होती। तो इन्होंने कहा भैया देखो बी टू बी के अंदर तो हम सक्सेस हो गए, सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेशन हो गया बी टू बी के अंदर, लेकिन अब हम ये चाहते हैं कि ये जो ई इनवॉइसिंग है वो हम बी टू सी के लिए भी करें। तो अब यहाँ पर आपको ये बात ध्यान रखनी है कि अगर आपका कोई क्लाइंट है, ठीक है ना, जो बी टू बी के लिए ई इनवॉइसिंग कर रहा है, ठीक है ना, तो उसके ऊपर बी टू सी के लिए भी ई इनवॉइसिंग आ सकती है। सर इससे क्या होगा, ई इनवॉइसिंग आने से बी टू सी के अंदर, रिटेल के अंदर बिजनेस की ये कह रहे हैं एफिशिएंसी बढ़ेगी, कोई भी टैक्स की चोरी जो है वो कम हो जाएगी, तो इसलिए ये करना चाहते हैं। तो ये कह रहे हैं it would also provide an opportunity to retail customer to verify the reporting of the invoice in the G S T return. तो अभी होता क्या है, बहुत सारे दुकानदार जब बी टू बी को माल बेचते हैं तो वो माल तो अपनी gst रिटर्न में दिखा देते हैं। जब वो बी टू सी को माल बेचते हैं, जब वो बी टू सी को माल बेचते हैं तो उन्हें पता है कि भाई ये तो अल्टीमेट कंज्यूमर है, ये तो इसका I T C लेगा नहीं। तो अगर किसी मोबाइल वाले ने या किसी शॉप वाले ने बी टू सी को कोई माल बेचा दस लाख रुपए का, तो वो उसके बिलों को फाड़ कर फेंक देता है या उसकी बोकस बिलिंग कर देता है किसी बी टू बी को। तो अब गवर्नमेंट क्या कह रही है, नहीं भैया अब ऐसा नहीं करोगे, अब आपको ना बी टू सी के लिए भी ना ई इनवॉइसिंग करनी पड़ेगी। तो जब व्यक्ति बी टू सी के लिए ई इनवॉइसिंग कर देगा तो गवर्नमेंट का मानना यह है कि अगर इलेक्ट्रिसिटी दुकान वाला इलेक्ट्रिसिटी दुकान वाला बी टू सी को जब माल बेचता है दस लाख का, तो उसका वो I T C बेकार हो जाता है, तो वो फर्जी बिल काट देता है बी टू बी में किसी को। तो उस पर रोक लगाने के लिए उस पर रोक लगाने के लिए बी टू सी के अंदर भी ये चीज कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये कह रहे हैं कि भाई अभी पायलट रन में ये वॉलेंट्री बेसिस पे चलेगा कुछ स्टेट्स में, उसके बाद ये मैंडेटरी कर देंगे। तो अब यहाँ पर तुम्हारा कंप्लायंस बर्डन बढ़ने वाला है। अब इसके अलावा क्या है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि भैया कुछ सर्कुलर्स आने वाले हैं, कुछ सर्कुलर्स आने वाले। किन किन केसेस में सर्कुलर आएंगे? अगर आपके पास कोई डेमो व्हीकल है, भाई मारुति की कार है, ठीक है, मारुति की एजेंसी है, तो वहां पर उन्होंने वो डेमो व्हीकल बना रखे होते हैं कि भैया ये गाड़ी है, अब उस पर I T C मिलेगा नहीं मिलेगा, ठीक है ना। प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगी डाटा होस्टिंग सर्विस के केस में। तो आने वाले समय में इस महीने में तुम क्या देखोगे, सितंबर में तुम होंगे टैक्स ऑडिट में बिजी और डिपार्टमेंट देगा सर्कुलर। तो तुम्हें इसकी टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि सारे सर्कुलर, सारी नोटिफिकेशन, जो भी रूल आएंगे, हमारा जो अक्टूबर मंथ का एडिशन होगा उसके अंदर इजी लैंग्वेज में आपको प्रोवाइड करा देंगे। इसके अलावा जी इन्होंने और क्या चेंज करा है, इसके अलावा रिफंड के रूल्स के अंदर अमेंडमेंट करने की बात करें तो भैया जो रिफंड के रूल में अमेंडमेंट होगी वो हम जो भी रूल आएंगे वो आपको बता देंगे। सर और क्या चेंजेस है? सबसे बड़ा चेंजेस क्या है? सेक्शन सोलह पाँच और सेक्शन सोलह छह। भैया सेक्शन सोलह पाँच के अंदर इन्होंने बोल दिया कि भैया I T C आप ले सकते हो तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक, लेकिन भैया वो सेक्शन नोटिफाइड ही नहीं हुआ। तो इन्होंने क्या बोला कि gst council रिकमेंड करती है कि जो फाइनेंस एक्ट आया था which provide the insertion of this section, ये इंसर्ट कर दिए जाए नोटिफाइड एज the earliest, जल्दी से जल्दी ये नोटिफाइड कर दिया जाए क्योंकि ऑफिसर को ऑर्डर पास करने में बड़ी दिक्कत आ रही है। इसके अलावा ये कह रही है the council has recommended that a special procedure, वो कह रहे हैं कि स्पेशल प्रोसीजर हम बनाने वाले हैं किसके लिए? Rectification of order. मैंने आपको बताया था ना पहले भी कि भैया रेक्टिफिकेशन ऑफ ऑर्डर होगा अंडर सेक्शन एक सौ अड़तालीस। सर ये रेक्टिफिकेशन की जरूरत क्यों पड़ रही है? To be followed by the class of taxable person against whom the any order of section seventy three और seventy four has been issued. तो यहाँ पर जिन लोगों के जिन लोगों के अगेंस्ट ऑर्डर इशू हो चुके हैं कि भाई तुमने सोलह चार की लिमिट से ज्यादा I T C ले लिया, तो उन ऑर्डर्स को रेक्टिफाई करने के लिए, क्योंकि रेक्टिफिकेशन तो जरूरी है ना, क्योंकि जब आपने सेक्शन सोलह पांच लिया है और सेक्शन सोलह पांच लाकर आपने रिलैक्सेशन दे दी, सोलह पांच लाकर आपने क्या दे दी, रिलैक्सेशन दे दी कि भैया अब आपने जो I T C लिया था तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक वो ठीक है, तो भैया जो ऑफिसर ने ऑर्डर पास कर दिए, जो मैटर अपील्स में उनका क्या होगा? तो उसके लिए ये सेक्शन एक सौ अड़तालीस के अंदर एक स्पेशल प्रोसीजर ला रहे हैं कि भैया आप क्या करो, उन सारे ऑर्डर्स को रेक्टिफिकेशन डाल दो या ऑफिसर अपने आप उन्हें रेक्टिफाई करेगा। तो ये रूल्स के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, ये रूल्स के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा सोलह पांच के लिए, सोलह छह के लिए। तो इसके अलावा council कह रही है भाई इसके लिए एक सर्कुलर भी निकाल दो, ठीक है ना, कि भाई सोलह पांच और सोलह छह कैसे होगा, क्योंकि ऑफिसर तो क्या कर रहे हैं, धड़ाधड़ ऑर्डर निकाले जा रहे हैं, हालांकि लो आ गया है, वो कह रहे भैया जब तक नोटिफाई नहीं होगा हम तो ऑर्डर निकालते रहेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर अब इस प्रेस रिलीज के बाद आप ऑफिसर को कह सकते हो भैया सर्कुलर तो आ जाने दो, सर्कुलर का तो वेट कर लो। अब इसके अलावा और क्या चेंज करा है, अब आपको पता होगा सेक्शन एक सौ अट्ठाईस ए के अंदर इन्होंने बोल तो दिया था, सेक्शन एक सौ अट्ठाईस ए के अंदर इन्होंने बोल दिया था कि भाई सत्रह अठारह अठारह उन्नीस उन्नीस बीस की इंटरेस्ट पेनल्टी माफ, लेकिन भाई इस सेक्शन को नोटिफाई तो करो। तो इन्होंने नोटिफाई नहीं करा, कह रहे अब हम ना क्या कर रहे हैं, रूल लेकर आ रहे हैं, ठीक है ना, एक रूल एक सौ चौंसठ हम लेकर आ रहे हैं, तो हम उसके अंदर कुछ फॉर्म भी लेकर आएंगे, ठीक है ना, providing the procedure and condition for availment of benefit of interest and penalty, कि भैया रूल्स लेके आ जाएंगे, एक फॉर्म लेकर आ जाएंगे कि जिस जिस व्यक्ति को इसका बेनिफिट चाहिए, जिस जिस व्यक्ति को इसका बेनिफिट चाहिए सेक्शन एक सौ अट्ठाईस ए का, वो रूल को पढ़कर वो फॉर्म भर दे, क्योंकि ये कब से पहले भरना है, इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस से पहले। तो यहां पर अब इसके लिए भी ठीक है, रूल्स आएंगे। सर क्या इसके लिए सर्कुलर भी आएगा? हाँ जी, इसके लिए सर्कुलर भी आएगा, ठीक है ना। Various issue related to availment, तो किसे इसका अवेलमेंट मिलेगा किसे नहीं मिलेगा, ठीक है ना, तो भैया इसके लिए भी एक सर्कुलर आएगा। और भैया council कह रही है भैया फटाफट से इसे नोटिफाइड करो, और ये जो नोटिफाइड होगा कब से होगा? एक नवंबर दो हज़ार चौबीस से, ठीक है ना, एक नवंबर दो हज़ार चौबीस से। तो भाई सितंबर अक्टूबर में तो ऑफिसर ऑर्डर पास करेंगे, लेकिन एक नवंबर दो हज़ार चौबीस से ये नोटिफाइड हो जाएगा। तो ये एक बड़ा चेंजेस है। सर इसके अलावा क्या बड़े चेंजेस है? भैया आर सी एम के अंदर बड़े चेंजेस होने वाले। एक तो रेंटिंग ऑफ कमर्शियल प्रॉपर्टी पर आर सी एम लगाने की बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं renting of commercial property by unregistered person to a registered person. तो यहां पर क्या है, मान लो मैं अनरजिस्टर्ड पर्सन हूं लेकिन मेरी कमर्शियल प्रॉपर्टी है, ठीक है ना, मैंने चार ऑफिस खरीद रखे हैं और मेरी कमर्शियल प्रॉपर्टी है, अब मैं किसी रजिस्टर्ड पर्सन को दे देता हूँ वो किराए पर, ठीक है। तो गवर्नमेंट कह रही है भैया इसे आर सी एम के अंदर लेकर आओ। सर तो इसका मतलब जो आपकी आर सी एम की बुक आती है तो सर वो चेंज हो जाएगी? हाँ जी, अब ये वाले सारे चेंजेस इनकॉर्पोरेट करके जो हमारी आर सी एम की बुक आती है हम उसके अंदर इसे इनकॉर्पोरेट कर देंगे। जी टी ए की सर्विस को लेकर इन्होंने क्लैरिफिकेशन दी है कि अगर कोई जी टी ए लोडिंग अनलोडिंग की सर्विस देता है, इंश्योरेंस की सर्विस देता है, कोई भी एंसिलरी या इंटरमीडिएट सर्विस देता है, उस सर्विसेज को कंपोजिट सप्लाई माना जाना चाहिए, ठीक है ना, उस सर्विस को कंपोजिट सप्लाई माना चाहिए। If such service are not provided in the course of transportation of goods and involve separately then the service shall not be composite supply. ये कह रहे हैं अगर वो अलग से सर्विस दे रहा है तो उसे कंपोजिट नहीं मानेंगे, लेकिन अगर साथ में दे रहा है तो कंपोजिट मानेंगे। तो इसके लिए भी ये क्या करने वाले हैं, एक हो सकता है सर्कुलर इसके लिए भी आपको देखने को मिल जाए। इसके अलावा, ठीक है ना, इसके अलावा ये कुछ सर्विसेज को एग्जम्पशन दे रहे हैं तो उसकी भी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। तो कुछ सर्विस को इन्होंने एग्जेम्प्ट करा है, ठीक है ना। ये वाली आपको जो भी नोटिफिकेशन आएगी समय समय पर मैं आपको बता दूंगा। और इसके अंदर ज़्यादा चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। Life and health insurance service को लेकर, ठीक है ना, इनकी अभी सहमति बननी है कि भैया हम इसके अंदर क्या करेंगे। इन्होंने कहा है pertaining to G S T of life insurance and health insurance. तो ये क्या करें, the G O M is to be submit the report. तो अक्टूबर में आएगी ये रिपोर्ट, तो ये भैया बाद में होगी, ठीक है ना। बाकी थोड़े बहुत रेट्स के अंदर चेंज हुए। हाँ, मेटल स्क्रैप को ले लो, मेटल स्क्रैप जो है, अब मेटल स्क्रैप को आर सी एम के अंदर लाने वाले हैं। अब जब ये आर सी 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 एम के अंदर मेटल स्क्रैप आएगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ क्या ये नाइन थ्री में लाने की बात कर रहे हैं या नाइन फोर में लाने की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये कह रहे हैं भैया मेटल स्क्रैप को हम आर सी एम के अंदर लाएंगे। जैसे इन्होंने बिल्डर्स को आर सी एम के अंदर लाया है, या जैसे जी टी ए की सर्विस आर सी एम के अंदर है, या जैसे मैं बोलूं काजू जो होती है वो आर सी एम के अंदर है, तो ये कह रहे हैं भैया इस पर आर सी एम लगेगा। कब लगेगा?
ये कह रहे हैं भैया आरसीएम कब लगेगा, supply of metal scrap by unregistered person to registered person, कि अगर किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन से रजिस्टर्ड पर्सन कोई भी मेटल खरीदता है, ठीक है ना, जो इसे डिफाइन करेंगे मेटल स्क्रैप खरीदता है, तो उस पर आरसीएम लगेगा। कब? जब सप्लायर रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल होगा, ठीक है ना, और उसकी जो लिमिट है थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस करेगी, ठीक है ना जी, क्लियर है। And who is liable to pay under R C M shall pay tax even if the supplier is under threshold. तो यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं ये, ठीक है ना, इसे हम पूरा क्लैरिफाई कर देंगे, एक बार दोबारा पढ़ के बता देता हूँ। कहता है R C M is to be introduce on supply of metal scrap by unregistered person to registered person. यहां तक समझ आ गया कि भैया अनरजिस्टर्ड पर्सन से अगर रजिस्टर्ड पर्सन कोई भी मेटल स्क्रैप लेगा आरसीएम आएगा, provided that the supplier shall take. अब इन्होंने क्या बोला यहाँ पे कि सप्लायर शैल टेक रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पर सप्लायर कौन है, अनरजिस्टर्ड पर्सन, ठीक है ना, as and when it's cross threshold limit, ठीक है ना, जैसे ही वो अपनी लिमिट क्रॉस करेगा तो उसे रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। And the recipient is liable to pay under R C M shall pay tax even if the supplier is under threshold. मतलब कि अगर मैं एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हूं और मैंने क्या करा, एक अनरजिस्टर्ड पर्सन से स्क्रैप ले ली, तो मुझे आरसीएम देना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा ये क्या कह रहे हैं, अगर जो सप्लायर है उसकी लिमिट बीस लाख से क्रॉस कर जाती है, चालीस लाख से क्रॉस कर जाती है, जो भी लिमिट है उस केस के अंदर, ठीक है ना, उस केस के अंदर आरसीएम लगेगा या नहीं लगेगा, मेरे हिसाब से इस पर क्लैरिफिकेशन आनी चाहिए, क्योंकि यहां पर ये टीडीएस की भी बात कर रहे हैं, ये टीडीएस की भी बात कर रहे हैं दो परसेंट की। टीडीएस भैया कौन से सेक्शन में, टीडीएस लगेगा सेक्शन इक्यावन के अंदर। तो यहां पर ये क्या कह रहे हैं, a T D S of two percent will be applicable on the supply of metal scrap by registered person in B to B supply, ठीक है। तो सेक्शन इक्यावन के अंदर जो नोटिफाइड पर्सन करेंगे वहां पर ये टीडीएस में भी करेंगे। तो जो मेटल स्क्रैप इंडस्ट्री है उस पर थोड़ा सा इंपैक्ट आने वाला है। इस लैंग्वेज में थोड़ी सी क्लियरिटी और आनी बाकी है, ठीक है ना। तो जैसे ही नोटिफिकेशन सर्कुलर से क्लियरिटी आएगी कि कब आरसीएम लगेगा, कब एफसीएम लगेगा, तो इसके अंदर भी चेंजेज आएंगे। तो जो हमारी आरसीएम की बुक होगी उसके अंदर हम आपको बता देंगे। कुछ इन्होंने दवाइयों को सस्ता कर दिया, मेडिसिन वगैरह को, तो ये वाले जो मेन चेंजेस थे मैंने आपको बता दिए। बाकी आप चैनल पर बने रहना, क्योंकि शॉर्ट वीडियो के थ्रू, लॉन्ग वीडियो के थ्रू और अपनी मैगजीन के थ्रू हम आपको बता देंगे, ठीक है, क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं। अभी हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.